नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज हमारा विषय है गंडमूल। काफ़ी प्रचलित, प्रभावशाली, भय पैदा करने वाला विषय। लोगों के बीच बहुत भय है इस बात का कि मेरी संतान गंडमूल में हुई है या मैं गंडमूल में हुआ हूँ तो मुझ पर समस्या रहेगी, मैं बहुत भारी हूँ, माता-पिता के लिए या अपने लिए कुछ परेशानी हो सकती है, हो भी सकती है, नहीं हो सकती है। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि गंडमूल है क्या। अब यहाँ कुछ इस तरह समझिए, इसे कुछ विद्वानों ने किस तरह समझाया है कि अगर हम राशि चक्र की बात करें, अगर हम अपने राशि चक्र को देखते हैं, आकाशीय चक्र को, तो आकाशीय चक्र में मान लेते हैं कि ये एक नक्षत्र है। 27 जब आकाश के विभाग करेंगे तो मान लेते हैं कि ये एक नक्षत्र है, इस नक्षत्र के बीच में ही यहाँ एक राशि खत्म हुई और दूसरी राशि शुरू हो गई। तो इस तरह से दो सतत चीजें हो रही हैं, दो चीजें लगातार हो रही हैं। एक चीज खत्म हुई, एक राशि खत्म हुई, दूसरी शुरू हो गई और नक्षत्र एक ही चल रहा है। तो ऐसी स्थिति में कोई संधि नहीं बनी है, कोई जोड़ नहीं बना है। बात पर पूरा ध्यान देना, नहीं तो खिसक गई फिर समझ में नहीं आएगी बात। तो यहां आपका क्या है कि एक ही नक्षत्र चल रहा है, राशियां अलग-अलग एक नक्षत्र में पड़ गई हैं। तो ऐसी स्थिति में किसी प्रकार का कोई गैप क्रिएट नहीं हुआ है, कोई संधि नहीं बनी है। संधि का मतलब होता है जोड़। दो चीजें जुड़ रही हैं, एक चीज के ऊपर दो चीज जुड़ गई तो कोई दोष पैदा नहीं हुआ। हमारे विद्वानों ने, प्राचीन विद्वानों ने क्या समझाया हमारे ऋषियों ने कि कई मामलों में ऐसा हुआ है कि एक नक्षत्र समाप्त हुआ है, दूसरा शुरू हुआ है, और जहां ऐसा हुआ है ठीक उसी स्थान पर राशि भी समाप्त हो गई, राशि भी ठीक वहीं समाप्त हो गई है, उसे पीछे से चलती आ रही थी वहीं समाप्त हो गई और अगली राशि शुरू हो गई। अब यहां एक गैप क्रिएट हुआ, यहां आकाशीय स्थिति में एक जोड़ है। ऐसे कुल मिलाकर 6 जोड़ हैं। 27 नक्षत्रों में 6 स्थिति ऐसी आई जब एक नक्षत्र ने दूसरे नक्षत्र के शुरू होते होते पहला नक्षत्र जब खत्म हुआ तो राशि भी वहीं खत्म हो गई, और अगली राशि जब शुरू होती है, जैसे जहां पर मीन राशि समाप्त होती है वहीं पर रेवती नक्षत्र समाप्त हो जाता है। ऐसे कुल 6 नक्षत्र हैं, यानी कि कितने संधि हो गई कुल मिलाकर अगर हम संधि की बात करें तो 3 जोड़ बन गए।
इनमें छह नक्षत्र हैं। ये संधि स्थिति है, यानी कि एक नक्षत्र खत्म हो रहा है, दूसरा नक्षत्र चालू हो रहा है और इस बीच में राशियां भी खत्म हो गई हैं। एक ही जगह पर दोनों चीजें खत्म हो गई और इनके बीच कॉन्टिन्यूटी का कोई कनेक्शन नहीं है, लगातार सतत स्थिति बने रहने की स्थिति नहीं बनी। और क्योंकि सतत स्थिति नहीं है, लगातार कोई स्थिति बनी हुई नहीं है, तो ऐसी स्थिति में एक गांठ पड़ गई है। गंड, गंड का अर्थ होता है गांठ। तो एक गांठ पड़ गई है और उस स्थितियों को ऋषियों ने पता लगाया और उन्होंने बताया कि ऐसी आकाश में हमारी अंतरिक्षीय परिधि में पृथ्वी की राशि चक्र में कुल तीन स्थितियां ऐसी बनती हैं। कहां कहां पर? रेवती और अश्विनी में, अश्लेषा और मघा में, ज्येष्ठा और मूल में। यहां में मीन राशि समाप्त हुई और मेष राशि स्टार्ट हो गई। अब यहां अगर हम देखें तो दो नक्षत्रों के बीच की जोड़ है ये, इस जोड़ को गंडमूल कहा गया है। मूल शब्द यहां पर जड़ से भी लिया गया है और मूल शब्द का यहां उद्देश्य क्या है कि ये मूल जो नक्षत्र है ये सबसे ज्यादा इनमें अशुभ माना गया है, इसलिए इसे मूल में प्रेफरेंस दी गई है, यानी कि नाम उसका दिया गया जिसमें इसका सबसे ज्यादा प्रभाव दिखाई देगा, उसका नाम इसे दे दिया गया। अब यहां पर होता कैसे है इसको जरा समझते हैं। जहां पर जोड़ है, अब सिंपल बात है, इसका बुरा प्रभाव तो होता है, ये बात तो समझ में आ गई, लेकिन सबसे ज्यादा बुरा प्रभाव कहां होगा? सबसे ज्यादा बुरा प्रभाव होगा बिल्कुल जोड़ के समय। आप जन्म ले रहे हैं, राशि ग्रह जो है, नक्षत्र जो है, चंद्रमा जो है, एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश कर रहा है। ध्यान देना, हम यहाँ चंद्रमा की परिधि की बात कर रहे हैं। चंद्रमा चक्कर लगा रहा है और चंद्रमा की परिधि के बीच में 27 दिन में चंद्रमा अपना पूरा प्र, एक प्रक्रमण काल पूरा कर लेता है। तो उन 27 दिनों में से तीन स्थितियां ऐसी आई, यानी कि लगभग दो दिन ऐसे पड़े जिनमें ये संधि काल आएगा। यहां नक्षत्र का संधि पड़ गया है, इस संधि की स्थिति में आप नहीं बच सकते, यहां आप पर अशुभ प्रभाव होगा ही होगा। अगर यहां किसी संतान का जन्म हो रहा है तो अशुभ होगा, लेकिन क्या पूरा का पूरा संधि स्थल ही अशुभ होगा? ऐसा नहीं है। ऐसा क्या दिखाई देगा? अब क्या देखेंगे कि रेवती और अश्विनी, ये दो नक्षत्र देखिए, तो यहां ये जहां जुड़ते हैं एक समय चंद्रमा एक राशि से एक नक्षत्र से दूसरे नक्षत्र में प्रवेश कर रहा है, एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश कर रहा है। वैसे तो ये पूरे ही समय को अशुभ माना गया है कि जब रेवती में आ गया और अश्विनी में जा रहा है तो अशुभ है, लेकिन यहां हम अगर पूरे नक्षत्र को इतना बड़ा मान लेते हैं कि दो नक्षत्र हो गए और इनके चार नक्षत्र हैं, इसके भी चार हैं। अब आपको प्रभाव कहां दिखाई देगा? जैसे जैसे आप संधि की ओर बढ़ेंगे आप में अशुभताएं बढ़ती चली जाएंगी। यहां हम देखिए, ये चौथा, ये पहला चरण है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये अगले का पहला, ये अगले का दूसरा, अगले का तीसरा और अगले का चौथा। मान लेते हैं मैं बात कर रहा हूं यहां रेवती की और मैं यहां बात कर रहा हूं अश्विनी की। तो आप पर गंडमूल का विशेष प्रभाव कब होगा? आप पर गंडमूल का विशेष प्रभाव तब होगा यदि आप रेवती के चौथे चरण में पैदा हुए हैं, सबसे ज्यादा प्रभाव होगा। और ये कहा जाता है शास्त्रों में, आ, कुछ जगह तो रेफरेंस है इस बात का कि रेवती नक्षत्र के दूसरे तीसरे चरण में, दूसरे पहले दूसरे तीसरे चरण में यदि आपका जन्म हुआ है तो ये जन्म में बहुत अशुभता नहीं है, कोई खास समस्याएं नहीं है, क्योंकि आप यहाँ संधि काल से बहुत पीछे हैं। लेकिन पहला तो बहुत शुभ हो गया, उस पर तो ज्यादा असर होगा ही नहीं संधि का, दूसरे पर थोड़ा ज्यादा होगा, तीसरे पर थोड़ा और ज्यादा होगा, चौथे पर थोड़ा और ज्यादा हो जाएगा। तो सबसे ज्यादा प्रभाव कहाँ दिखाई देगा? चौथे चरण में। तो यदि आपका जन्म रेवती नक्षत्र में हुआ है, यानी कि जब आपका जन्म हुआ तो चंद्रमा रेवती नक्षत्र में था, अपनी राशि देखिए, अगर आपकी राशि मेष है तो ये देखिए आपका जन्म किस नक्षत्र में हुआ है। अगर आपका जन्म रेवती नक्षत्र के चौथे चरण में जन्म हुआ है तो आप पर गंडमूल का प्रभाव बहुत ज्यादा होगा। यदि इसमें नहीं हुआ है तो नहीं, फिर आपका प्रभाव इस पर नहीं दिखाई देगा। अब आ, दूसरा, अब रे अश्विनी की बात करते हैं तो अश्विनी नक्षत्र जो है इस संधि के तुरंत बाद का नक्षत्र है, ये ज्यादा अशुभ प्रभाव देगा क्योंकि संक्रमण का समय ही है, यहां से यहां अगली राशि में, पहली राशि से दूसरी राशि में प्रवेश कर रहा है, ये संक्रमण काल है, पहले नक्षत्र में सबसे बुरा प्रभाव दिखाई देगा। अब आ, फिर दूसरे में उससे कम, तीसरे में उससे कम, चौथे में बिल्कुल प्रभाव नहीं के बराबर होगा, होगा तो सही लेकिन नहीं के बराबर होगा। तो ऐसे व्यक्ति पर आपके जीवन काल में कोई खास प्रभाव दिखाई नहीं देगा। आ, माना जाता है ये बालारिष्ट के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसे बच्चों के बचपन में बाल्यावस्था में रोग होने की बहुत संभावना है। सारावली जैसी पुस्तकों में तो ये भी लिखा गया है कि ऐसे बच्चे जीवन में बचपन में ही मृत्यु हो सकती है और अगर बच जाएं तो बहुत प्रसिद्ध होते हैं, लेकिन ऐसा व्यवहार में नहीं देखा जाता। न तो गंडमूल में पैदा होने वाले बच्चे मरे हैं और ना वो बचने वाले बच्चे राजा हुए हैं। तो ये सब चीज़ें अतिशयोक्ति के साथ लिखी गई हैं, इनका समझाने का उद्देश्य कुछ और है। सारावली बहुत ज़्यादा पुरानी पुस्तक भी नहीं है, लेकिन आ, हम ये समझें कि इसका उद्देश्य क्या था, वो बताने का मतलब था कि बच्चे के स्वास्थ्य की दृष्टि से बुरा है और अगर वो बच जाता है, बच्चे का मतलब स्वास्थ्य ठीक रहता है तो उस पर और कोई बुरा प्रभाव बाद में दिखाई नहीं देगा। तो ये बालारिष्ट के लिए माना जाता है। बालारिष्ट मतलब बचपन में होने वाली समस्याएं। तो ये बचपन में होने वाले बुरे प्रभावों में से एक है। अगर आप संक्रमण काल में पैदा हुए हैं, चंद्रमा के एक राशि से दूसरी राशि में जब चंद्रमा प्रवेश कर रहा है तब आप जन्म हुआ है, तो निश्चित रूप से आप पर इसका अशुभ प्रभाव दिखाई देगा। फिर शास्त्रों को, शास्त्रों में इसे और बारीक तरीके से बताया गया है क्या कि क्या पूरे ही नक्षत्र चरण में आप खराब होगा, नक्षत्र चरण तो काफी समय का रहेगा, लगभग लगभग हम मान लें कि अगर वो 24 घंटे का है तो 6 घंटे के आसपास एक नक्षत्र चरण हो गया। अब 6 घंटे के 6 घंटे बुरे हैं क्या? नहीं। अब उन्होंने क्या कहा कि अगर ये जो दो घड़ी तो इसकी लास्ट वाली, बिल्कुल जब ये खत्म हो रहा है, दो घटी, ये दो घटी होती है, लगभग एक घटी 24 मिनट के आसपास की होती है, तो 24 दो घटियां यानी कि 48 मिनट, तो कुल 48 मिनट तो इस नक्षत्र की आखिरी रेवती की, और इसी तरह से 48 मिनट अगले की, तो दो घटी अगले की, दो घटी पिछले की, ये दोनों राशियां, ये वाला प्रभाव जो है विशेष होगा। या आमतौर पर हमारे सामान्य ज्योतिषी जो कम जानकार लोग हैं वो इस पर कम ध्यान देते हैं, लेकिन हमें इस महीनता से विचार करना होगा। हमें यूं ही किसी को बहुत अशुभ चीज़ें नहीं बता देनी है। आपको ध्यान देना है कि आप किस हिस्से में पैदा हुए हैं। कोई रेवती नक्षत्र के पहले हिस्से में पैदा हुआ है और वो सोच, वो उसको कहा जा रहा है कि आपका विवाह इसलिए नहीं हो रहा कि आप गंडमूल में पैदा हुए हैं। नहीं, इसका कोई मामला नहीं है, वैसे तो गंडमूल का विवाह से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी उसे इस तरह न डराया जाए। आप समझें कि उसका पहला चरण, एक तो सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि वो उस संधि के कितना पास जाकर जन्म हुआ है। जितना पास होगा नक्षत्र में बुरा प्रभाव उतना ज्यादा दिखाई देगा। तो यहां इन संधि को, और ये रेवती और अश्विनी के बीच है, अश्लेषा और मघा के बीच है, ज्येष्ठा और मूल के बीच है। तो ये कुल छह नक्षत्र हैं जो गंडमूल नक्षत्र हैं, और इन छह नक्षत्रों में से आप देख लेंगे कि जो बीच में, संधि के बीच में पैदा हुआ होगा, यानी कि अश्लेषा की आखिरी चरण और मघा का पहला चरण बहुत अशुभ रहेगा। इसी तरह से ज्येष्ठा का आखिरी चरण और मूल का पहला चरण बहुत अशुभ रहेगा। लेकिन उसमें भी कौन सा, दो घटी आखिरी वाले, चंद्रमा जब बिल्कुल की मीन राशि से मीन राशि से मेष राशि में बिल्कुल जब प्रवेश कर रहा है और वो 48 मिनट इधर के, 48 मिनट उधर के, ये जो 136 मिनट के आसपास का समय रहेगा, ये विशेष रूप से, सॉरी <laughs> छियानवे मिनट के आसपास का समय रहेगा। ये जो छियानवे मिनट है ये विशेष रूप से अशुभ माने जाएंगे। तो यहां आपको इस बात को ध्यान देना है। इनके क्या-क्या प्रभाव रहेंगे ये आपको पुस्तकों में आसानी से मिल जाएंगे, इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बाद में बनाऊंगा। लेकिन फिलहाल मैं क्योंकि आपको आकाशीय स्थितियां समझा रहा हूं तो आपको यहाँ ये बहुत बारीक बात है जिसे बहुत विशेष तरीके से आपने सीखना है कि क्या पूरा ही मूल नक्षत्र बुरा होता है? नहीं, 27 नक्षत्रों में से 6 नक्षत्र ऐसे हैं जो संधि स्थल पर पड़ रहे हैं।
ये छह नक्षत्रों में जन्म अशुभता पैदा कर सकता है। लेकिन छहों में से कहां पर ज्यादा अशुभता होगी? बिल्कुल अंतिम चरणों में और इन नक्षत्रों के पहले चरणों में। लेकिन पहले और आखिरी चरणों में भी कहां होगी? तो शास्त्र उसके लिए विशेष रूप से इंगित करते हैं कि आखिरी वाली दो घड़ियां और अगले वाली दो घड़ियां, ये जो चार घड़ी का समय है, यानी कुल छियानवे मिनट का जो समय है, ये वाला समय विशेष रूप से अशुभ रहता है। तो अगर आपका जन्म इस स्थिति में हुआ है या आपकी संतान का जन्म इस स्थिति में हुआ है तो आपके अपने नज़दीकी किसी विद्वान आ, किसी विद्वान व्यक्ति से मिलकर गंडमूल शांति का विधान को फॉलो करना चाहिए। ये आपकी आ, शास्त्रीय सलाह है। आप ऐसा करते हैं, आप ऐसा नहीं करते हैं, ये एक अलग मामला है बिल्कुल, लेकिन शास्त्रानुसार गंडमूल की शांति का विधान दिया गया है कि गंडमूल का विधान जो है वो 27 दिन के अंदर आपको शांति उसकी करानी चाहिए। लेकिन अगर आप नहीं कराते हैं वो एक मैटर नहीं है। मैटर ये है कि क्या आप पर प्रभाव होगा, प्रभाव कब होगा ये मैंने आपको समझा दिया। उम्मीद है आप इसे अच्छे से समझ गए होंगे। और गंडमूल के बारे में ये बहुत रहस्यमय बात है जो एक तरह से समझना थोड़ा मुश्किल होता है। मैंने उसे सरल करने की कोशिश की है, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। कोई विशेष विषय यदि ज्योतिष के संबंध में आपको जानकारी चाहिए तो आप उसे कमेंट में डालिएगा, मैं वीडियो में उसे लेने की कोशिश करूंगा। वैसे तो आ, मैं ज्योतिष के पूरे प्रकरण को, चाहे उसमें मुझे 500 वीडियो क्यों ना बनानी पड़े, मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपनी हर जानकारी आप तक पहुंचा सकूं। मैं बहुत विद्वान नहीं हूं, लेकिन जितनी जानकारी रखता हूं उतनी आपको ज्योतिष की ज़रूर दे दूंगा। तो उम्मीद है आप जल्द ही एक अच्छे ज्योतिषी बनेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।